अलो गाईज क्या याम सब खाल चाल तो दोस्तों अब पहले तो दिल से शुक्रिया कि हमारे जो है ना वो 200सक्राइबर बीजिए जिन दोने भी सब्सक्राइब किये उनको दिल से शुक्रिया तो आज हम जो बात करेंगे वह है कि एक मैंने जो अपनी भाई के ना वह भाया 9000 किलो मेटर चला लिया है बिना टायर चेंज की हुए तो ये कुछ लोगों को बात हजम नहीं हो रही कि यार हमारा जो टायर है वो पांच हजार चेंज करवाना पड़ा क्योंकि वो बार-बार जो है पैंचर हो रहा था लेकिन अपना जो टायर है भाई वो नहुजार किलो मेटर चल चुका है और नहुजार किलो मेटर चलने के बाद भी अभी बड़े मरण राम से चल रहा मतलब मज़र से चल रहा कोई दिक्कत नहीं आरी मुझी ना तो आज उससे कभी पैंचर हुआ और अभी फैंचर यानि की अभी तक मैंने कभी लगाया या9000 km में एक बार शायद मेरा यह भाई लेकिया था उसने बोला था कि पैंचर हो गया है तो वो कुई केल Kud लगा उगा इसलिए पैंचर हो गया लेकिन अब भी जो मैंने वह बड़े मस्त से ल रहा है तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ मैंने एक बारी पहले भी वीडियो बनाई थी उसमें तहाँ 8000 किलोमेटर अभी आप देख सकते हैं 9000 किलोमेटर जो है आपनी बाइक के पूरे हो चुकी है लेकिन फिर भी जो टायर है नो चल रहा है तो इसकी वज़ा यह है कि मैं जाला एक्सट्रीम जो है अभी राइट नहीं कर रहा हूं यहां आप बाद सकते हैं कि आफ रोडिंग जिसको बोलते हैं जहां पत्तर बूतर होते हैं जहां पर रहतीली रोड होती है उस रोड पे चलती है एक वज़ा हो सकती है कि इतना मेरा टायर जो चल गया है और मेरे यह कजन की शॉप है उसके पास गया था मैंने का यह अभी टायर चेंज करवा सकता हूं क्या तो वो बोल रहा है अभी आपका ठीक है देखिए अगर आपको पैंचर नहीं हो रहा है तो अभी आप कई ट्रिप पर जाना पड़ेगा जहां पर यह उन्हों एक्स्ट्रीम रोड होती है ओफ रोड इंग वगरा होती है तो आप जो है वो टायर चेंज करा सकते है लेकिन अभी जो है मेरे टायर चल रहा है अच्छे से अभी मैं चेंज नहीं करवाऊंगा आपका जो टायर है कितने किलोमेटर पर खतम हो गया तो आप कमेंट करके जुरूर बताना और बागी जिन्होंने सब्सक्राइब किया है वो दिल से शुक्रिया आप एक हजार सब्सक्राइबर होने का वेट है तो ऐसे वीडियो दिखते रही है मिलेंगे दुबारा किसी वीडियो में